नमस्कार, news18 Madhya Pradesh Chhattisgarh देख रहे हैं आप, मैं हूं अपर्णा मौजम। आज की Mahadebate उस मुद्दे पर जो करोड़ों लोगों की आस्था का मुद्दा है। Allahabad High Court का बड़ा फैसला आया है। ये फैसला श्री कृष्ण जन्मभूमि और ईदगाह मस्जिद परिसर से जुड़ा हुआ है। कोर्ट ने हिंदू पक्ष के दावे को मानते हुए याचिका स्वीकार कर ली है और शाही ईदगाह परिसर में सर्वे को मंजूरी दे दी है। लंबे समय से श्री कृष्ण जन्मभूमि शाही ईदगाह को लेकर विवाद चल रहा है, लेकिन अब हाईकोर्ट के फैसले से समाधान के लिए कदम आगे बढ़ गए हैं। सर्वे की तैयारी शुरू हो गई है और काशी के बाद मथुरा की बारी है।
Allahabad High Court ने हमारी एप्लीकेशन अलाउ कर दी है।
न्यायालय ने जब बात कही है तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
संपूर्ण और भव्य मंदिर के स्वप्न को मथुरा में पूरा करेंगे।
हाईकोर्ट ने सर्वे को मंजूरी दे दी है। साथ ही हाईकोर्ट ने हिंदू पक्ष की मांग को भी स्वीकार कर लिया है। हिंदू पक्ष ने सर्वे के लिए अदालत की निगरानी में एक एडवोकेट कमिश्नर की नियुक्ति की मांग की थी, जिसे कोर्ट ने मान लिया है। हालांकि अभी सर्वे की तारीख, जगह और एडवोकेट कमिश्नर कौन होगा, इस पर फैसला 18 दिसंबर को किया जाएगा। इस फैसले को हिंदू पक्ष अपनी बड़ी जीत मान रहा है। ये याचिका भगवान श्री कृष्ण विराजमान और सात अन्य लोगों की ओर से दायर की गई थी, जिसमें दावा किया गया कि भगवान कृष्ण की जन्मस्थली उस मस्जिद के नीचे मौजूद है और ऐसे कई संकेत हैं जो ये साबित करते हैं कि वो मस्जिद एक हिंदू मंदिर है। बता दें कि ये कोई पहला मौका नहीं है जब किसी धार्मिक विवाद वाली जगह के एएसआई सर्वेक्षण को मंजूरी दी गई हो। इससे पहले अयोध्या में बाबरी मस्जिद का एएसआई सर्वे कराया गया था। हाल ही में वाराणसी की Gyanvapi masjid के एएसआई सर्वे को भी मंजूरी दी गई थी। कुल मिलाकर अब काशी के बाद मथुरा में भी भग-, अब, मथुरा में भगवान श्री कृष्ण विराजमान होंगे और इसीलिए इस फैसले को लेकर सभी की निगाहें हैं।
Krishna Janmabhoomi के केस में जो शाही ईदगाह मस्जिद है उसमें एडवोकेट कमीशन के द्वारा सर्वे किया जाए, ऐसी हमारी मांग थी। इसके लिए हमने एप्लीकेशन मूव की थी माननीय Allahabad High Court में। एप्लीकेशन का नंबर है एप्लीकेशन 130 का। उस एप्लीकेशन को अलाउ करते हुए आज माननीय Allahabad High Court ने हमारी एप्लीकेशन अलाउ कर दी है।
आज शाही ईदगाह भगवान कृष्ण की जन्मभूमि को लेकर जो सर्वे को लेकर आज कोर्ट ने फैसला दिया है, मुझको लगता है पारब्रह्म परमात्मा भगवान श्री राम की अयोध्या में भव्य दिव्य नव मंदिर निर्माण कार्य तो चल ही रहा है, लेकिन आज कोर्ट का फैसला बहुत सुंदर है, बहुत सराहनीय है, जिससे मुझको लगता है भगवान कृष्ण की जन्मभूमि मंदिर निर्माण भी अब संभव हो पाएगा।
देखिए, ये तो सभी सनातनियों की विजय है। जो पूर्व काल में कुछ लोगों ने सनातन की भावनाओं को, सनातन को मिटाने का जो प्रयास किया गया था, उस प्रयास को चाहे देर से ही सही मिटाने का कार्य अब कानूनी तौर पर प्रारंभ हुआ है।
वहीं Allahabad High Court के फैसले को लेकर मध्य प्रदेश से बीजेपी विधायक रामेश्वर शर्मा ने इस फैसले का स्वागत किया और कहा कि सर्वे से दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। वहीं बीजेपी नेता जयभान पवैया ने कहा कि जल्द ही भगवान श्री कृष्ण विराजमान होंगे।
उच्च न्यायालय ने भावनाओं को ध्यान में रखते हुए कमिश्नर नियुक्त किया और सर्वे के जो निर्देश दिए हम उसका स्वागत करते हैं। और सभी को ये समझना चाहिए कि न्यायालय ने जब बात कही है तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
श्री राम जन्मभूमि के लिए तो हमको खून बहाना पड़ा। मैं संघर्ष का साक्षी रहा, लेकिन अब ऐसा लगता है कि इस बदले हुए युग में भारत में हम न्यायपालिका के रास्ते अपने भगवान के संपूर्ण और भव्य मंदिर के स्वप्न को मथुरा में पूरा करेंगे, जल्दी पूरा करेंगे।
तो ऐतिहासिक क्षण है, अब सभी को इंतजार है सर्वेक्षण का। हमारे साथ खास गेस्ट पैनल में जुड़ चुका है, हमारे साथ बीजेपी के प्रवक्ता है राजपाल सिंह सिसोदिया जी, वो जुड़ गए हैं। इम्तियाज अली हैं, इस्लामिक स्कॉलर हैं, वो भी जुड़ चुके हैं। रोहित यादव हैं, संभागीय प्रवक्ता हैं कांग्रेस के, वो भी हमारे साथ जबलपुर से जुड़ रहे हैं। सबसे पहला सवाल मैं राजपाल सिंह जी आपसे लूंगी। जो करोड़ों लोगों की आस्था का विषय था, जबां पर भी था, दिल में उम्मीद भी थी, क्या अब ये लग रहा है कि उस सपने को साकार करने का वक्त जो है उसके हम और नजदीक पहुंच रहे हैं और रफ्तार नजर आ रही है?
डिस्कनेक्ट हो रहा है वो।
निश्चित तौर पर पूरे देश के अंदर एक बड़ा अच्छा वातावरण है, जहां हम 22 जनवरी को भव्य श्री राम मंदिर में अयोध्या में रामलला जी की स्थापना करने की स्थिति में हैं।
Nine nine one nine nine six.
वहीं दूसरी तरफ जो मथुरा से ये खुशखबरी आई है, Allahabad High Court के निर्णय के माध्यम से जो एक सनातन के लिए, हमारे भारतवासियों के लिए एक जो खुशखबरी आई है कि भगवान श्री कृष्ण की जन्मस्थली जो है, वह जन्मस्थली उसमें उस मंदिर के अंदर जिस प्रकार से ईदगाह बना दिया गया था, वहां पर उस ईदगाह में कई सारे मंदिर के प्रमाण भी पहले पाए गए हैं और उसी को लेकर एक हाई लेवल पर एडवोकेट कमीशन अपॉइंट करके और उनके साथ में उनके समक्ष वहां सर्वे होगा, इस प्रकार का एक आदेश माननीय उच्च न्यायालय ने दिया है। हम निश्चित तौर पर यह कह सकते हैं कि हमारे आराध्य के उस भव्य जन्म स्थान के लिए ये जो श्री कृष्ण जन्मस्थली संघर्ष का जो एक दौर था, वो दौर न्यायालय के माध्यम से संपन्न होने जा रहा है। नया भारत है।
हम्म।
मान्यवर नरे-, मान्यवर नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व के इस नए भारत में माननीय न्यायालय के माध्यम से हमें जिस प्रकार से यह एक, अ, खुशखबरी मिली है, स्वागत योग्य है। पूरा जो है देश इस बात का स्वागत कर रहा है।
ठीक है रोहित यादव जी, ये नया भारत है और नए भारत में ही ये संभव हो पा रहा है और वो भी नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में। ये बीजेपी नेताओं का कहना है, प्रवक्ताओं का कहना है। आप जो आज ये फैसला आया है, कांग्रेस पार्टी उसे किस तरह से देख रही है?
देखिए, मैं आपको एक बात बहुत स्पष्ट कर देना चाहता हूँ। ये जो भी फैसला है ये न्यायालय का फैसला है। इसमें कहीं से भी कोई भी तरह का राजनीतिक हस्तक्षेप का अगर क्रेडिट लेने की कोशिश की जा रही है तो राजनीतिक लोग ये साफ समझ लें, क्या आपने न्यायालय की स्वायत्तता पे भी प्रश्न चिन्ह लगा दिए हैं? आप ये कहना चाह रहे हैं कि न्यायालय जो है वो आपके इशारों पे काम कर रहा है? और मेरा एक बात सीधा सीधा सवाल है, क्या राजनीति में धर्म का क्या लेना देना है? धर्म आस्था का विषय है, मेरे आराध्य हैं, मैं खुद एक कृष्ण का उपासक हूँ। मुझे ये उनसे पूछना है, क्या वो मेरा आस्था का विषय नहीं है? अगर मैं कांग्रेसी हूँ तो क्या वो मेरे आराध्य नहीं रह गए? तो ये बात तो पहले भाजपा को नए सिरे से खोजना होगी कि क्या वो न्यायालय का सम्मान करते हैं या उसको भी अपने अधीन समझते हैं, उसकी स्वायत्तता को भी अब वो अपने अधीन समझने लगे हैं कि वो जैसा कहेंगे, वो जब चाहेंगे, जब उनकी सरकार है तो न्यायालय ये निर्णय ले पा रहा है, अगर कांग्रेस की सरकार होती तो न्यायालय ये निर्णय नहीं ले पाता।
हम्म। तो न्यायालय के इस फैसले पर स्टैंड क्या है कांग्रेस का?
तो यह हमारे संविधान पर प्रश्न। हम तो उसका स्वागत करते हैं, न्यायालय जो भी निर्णय लेगा, हम न्यायालय के किसी भी निर्णय के बीच में नहीं आते हैं। वो एक इंडिपेंडेंट बॉडी है और उसको वैसे ही काम करने देना चाहिए। और ये अगर नहीं करने दिया जा रहा है या कहा ये कहा जा रहा है, क्रेडिट लेने की कोशिश की जा रही है कि न्यायालय का फैसला जो है वो हमारी सरकार के इन्फ्लुएंस की वजह से हो रहा है, अगर आप वोट की राजनीति बना रहे हैं उसको, तो ये आप अपने लिए एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़े कर रहे हैं कि आपने संविधान के एक पिलर को, एक स्तंभ को कमजोर कर दिया जो न्यायालय है।
हम्म।
तो ये चीजें तो उनसे पूछी जानी चाहिए कि आप इसका क्रेडिट किस बेस पे ले रहे हैं।
जी।
राजनीतिक रूप से इसका मुझे नहीं लगता कोई भी लाभ किसी को लेने की कोशिश करनी चाहिए।
ठीक है, मैं जवाब लूँगी।
यह अपने आप में जी।
और हमारे साथ एक और खास मेहमान जुड़ चुके हैं, महामंडलेश्वर हैं जूना अखाड़ा के शैलेशानंद गिरी जी महाराज जी। स्वागत है आपका महाराज जी। सुन पा रहे हैं आप मुझे सर? महामंडलेश्वर जी। ठीक है, मैं लौटूँगी आपके पास, लेकिन इम्तियाज अली साहब भी जुड़े हुए हैं भोपाल से हमारे साथ। इम्तियाज अली जी, जो ये फैसला लिया गया, कानूनी तरीके से लड़ा गया, मामले में याचिका दायर हुई, सुनवाई हुई और आज अदालत का ये फैसला, कैसे देख रहे हैं आप?
देखिए, माननीय न्यायालय ने जो आदेश दिया है, मुस्लिम समाज को इसका पूरा पूरा समर्थन करना चाहिए। और न्यायालय के अधीन जब कोई प्रकरण चलता है तो उसके अंदर किसी भी तरह का दूसरा हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए। और मैं स्वागत करता हूँ इस तरह के निर्णय की कि वहाँ पर एक निष्पक्ष जाँच हो और जो भी साक्ष्य हैं वो सामने आए और देखा जाए कि वहाँ पर असल में क्या था। तो मैं माननीय न्यायालय द्वारा जो ये एक आदेश दिया गया है, मैं इसका स्वागत करता हूँ। निश्चित तौर पे इसके जो परिणाम आएँगे वो आने वाले समय में सुखद होंगे और इस निर्णय के बाद जो भी परिणाम आता है उसका मुस्लिम समाज को स्वागत करना चाहिए। जैसा कि अयोध्या में जब निर्णय आया था, उस निर्णय का भी मुस्लिम समाज ने जो था स्वागत किया और इसका भी वो स्वागत करेगा।
जी राजपाल जी, यहाँ पर सवाल यह भी उठता है कि सब कुछ न्यायिक व्यवस्था के तहत हुआ, मामला याचिका गई, याचिका पर सुनवाई हुई और आज अदालत का ये फैसला आया कि 18 तारीख को तय होगा कि सर्वे का तरीका क्या होगा, किस तरह से होगा। तो फिर इस पे बीजेपी और बीजेपी के नेता लगातार अपना श्रेय लेने की कोशिश क्यों करते हैं? ये कांग्रेस का सवाल।
हम हम व्यवस्था का परिवर्तन हुआ है नए भारत में, ये बताने का विनम्रता से प्रयास कर रहे हैं। राम मंदिर वाला प्रकरण कितने साल चला? कौन थे वकील विरोध में? तो कपिल सिब्बल थे। कपिल सिब्बल कहाँ के नेता थे? कांग्रेस के नेता थे। सरकारें कांग्रेस की हुआ करती थी। तारीख पे तारीख बढ़ाने का काम सरकारी वकील किया करते थे, लोक अभियोजक किया करते थे। अब सरकार के अंदर भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, नया भारत है, अब तारीख नहीं बढ़ रही है। अब कोई कांग्रेस के वकील जाके वहाँ पैरवी नहीं कर रहे हैं। अब जो है सरकार की तरफ से जो नुमाइंदे वहाँ पर पैरवी कर रहे हैं वकील के रूप में, वो तारीख पे तारीख बढ़ाने का काम नहीं कर रहे हैं।
हम्म
कपिल सिब्बल साहब ने 2019 के अंदर शपथ पत्र दिया था कोर्ट के अंदर राम मंदिर मामले में, और शपथ पत्र क्या दिया था कि ये अभी चूँकि आने वाले समय में लोकसभा के चुनाव आ रहे हैं, इसलिए प्रकरण को अभी जो है लंबी तारीख में डाल दिया जाए दो साल बाद की। तो ये इस प्रकार के अड़ंगे लगाने के काम कांग्रेस और कांग्रेस की सरकारों ने किए हैं।
हम्म
वे काम अब न्यायपालिका में इस प्रकार के नहीं हो रहे। इस वजह से न्यायपालिका अपना काम स्वतंत्रता पूर्वक कर पा रही है, निष्पक्ष रूप से कर पा रही है। क्यों? क्योंकि उन्हें अनुकूल वातावरण मिल रहा है। समय पे गवाह आ रहे हैं, समय पे सरकारी वकील खड़े हो रहे हैं, समय पे बहस हो रही है, समय पे जवाब आ रहे हैं, समय पे आवेदन आ रहे हैं। तो ये सब सारा काम समय पे चलता है। हम न्यायपालिका के लिए भी एक हेल्दी एटमॉस्फेयर देने का काम वादी प्रतिवादी सब लोगों को करना पड़ता है, वो करने का काम हमने किया है।
ठीक है, महामंडलेश्वर जी हमारे साथ जुड़ गए हैं वापस। महामंडलेश्वर जी, आपसे मेरा एक सवाल है, जो धर्म के अनुयायी हैं वो भी और जो तमाम दर्शक हमारे हमें देख रहे हैं इस समय और आपको सुनना चाहते हैं, उनके लिए भी एक सवाल मेरा ये है। सनातन धर्म की परंपरा का पालन करते हुए कहा यह जाता है कि कण-कण में भगवान बसे हुए हैं। जब कण-कण में ईश्वर व्याप्त है और मथुरा में जन्मभूमि में हर कोई भगवान कृष्ण के दर्शनों के लिए पहुँच रहा है और उसे वो आनंद की प्राप्ति होती है, क्योंकि मैं खुद कई बार मुझे ये सौभाग्य मिला है कि मैं मथुरा में गई हूँ, जन्माष्टमी के मौके पर भी गई हूँ। तो फिर इस मामले में क्यों धर्म की आवश्यकता हो जाती है कि हम उस जगह के लिए लड़े जहाँ पर आ, ये कहा गया कि भगवान कृष्ण का जन्म हुआ था? सब कुछ न्याय व्यवस्था के तहत हो रहा है, लेकिन धर्मशास्त्र क्या कह रहे हैं इसको लेकर, जरा प्लीज समझा दीजिए।
देखिए, ये स्पष्ट है कि हम जब प्रतीकात्मक अभिव्यक्ति करते हैं ईश्वर की या भगवान की, तो उसके अंदर होता यह है कि जिन जिन जगहों पर भगवान का अवतरण हुआ, उन जगहों को हम उनके स्पंदन को प्राप्त करने के लिए वहाँ पर मंदिर बना देते हैं या धर्मस्थल कोई सा भी बना देते हैं। साथ में आप ये देखेंगे कि जहाँ पर ज्योतिर्लिंग है तो ज्योतिर्लिंग जो है उसकी परावैज्ञानिक आवश्यकता है, परा परावैज्ञानिक उनका अवतरण भी हुआ है। तो ऐसी स्थिति में यदि श्री कृष्ण जी का जन्म जहाँ हुआ है, उस बात का और उस जगह का कोई पुरातात्विक महत्व निकालना हो और उस स्थिति के अंदर यदि हम कार्बन डेटिंग करके या फॉसिल स्टडी करके या जो भी तकनीकी माध्यम निकाल करके उस ऐतिहासिक धरोहर को संजोते हैं, उसे पुनर्स्थापित करते हैं, तो उससे एक लाभ यह होता है कि हमारी जो वास्तविक विचारधारा है उसको उसका सर्टिफिकेशन मिलता है। क्योंकि क्या हुआ, देश काल परिस्थिति में इतना आक्रांता है हमारे राष्ट्र के अंदर कि उन्होंने हमारी मौलिक धरोहर को विनाश कर दिया और उसको विनाश करके अपने अपने उसके ऊपर कुछ न कुछ स्ट्रक्चर्स खड़े कर दिए। तो हमें ये तो मालूम करना पड़ेगा ना। अब आज की स्थिति में जो लोगों ने उस पर बना रखा है वो दावा पेश कर देंगे कि तो हमारा ही है। तो यदि किसी भवन का भी हमें इतिहास जानना होता है तो उसकी सर्च रिपोर्ट निकाली जाती है, इसका कि वास्तविक इसकी चेन ऑफ ओनरशिप क्या थी। तो हम पूरे अखंड भारत की बात कर रहे हैं। क्या आपने देखा होगा कि यदि शिवलिंग निकल रहे हैं भिन्न जगहों पर, तो वहां पर भी हमने बात करी कि इन जगहों को हमें समर्थित करना चाहिए, संरक्षित करना चाहिए।
हम्म।
हम हमारे आराध्य भगवान कृष्ण का जहाँ पर जन्म हुआ वहां के लिए हम इतनी लंबी न्यायिक प्रक्रिया का इंतजार नहीं करना चाहते थे। खैर हो गया, अब सर्वे का आदेश हो गया ज्ञानवापी की तरह, तो हमें सर्वेक्षण के अंदर स्पष्ट हो जाएगा और सत्य को सामने लाने के लिए संविधान के तहत यदि कोई कार्रवाई हो रही है तो उसको प्रत्येक संप्रदाय के द्वारा उसका स्वागत होना चाहिए। इसी, इसी से राष्ट्र के अंदर वैमनस्य खत्म होगा और आपसी सौहार्द बढ़ेगा। जी
ये बहुत अच्छी बात आपने कही कि सभी जो न्याय का, न्यायालय का फैसला आता है सहर्ष उसे स्वीकार करे, सत्य सामने आए तो हर कोई सौहार्द के साथ रह पाएगा। क्योंकि यही बात इम्तियाज अली साहब भी यहीं पे ये कह रहे थे कि मुस्लिम समुदाय ने अयोध्या में जो फैसला आया उसका भी स्वागत किया, उसे स्वीकार किया, और जो भी फैसला आगे भी आएगा उसे हर पक्ष को स्वीकार करना चाहिए। लेकिन इम्तियाज अली साहब, एक और सवाल इससे पहले कि मैं और आगे बढ़ूं, यहाँ पर अली साहब मैं जानना चाहूंगी आपसे कि जितना हमने थोड़ा बहुत पढ़ा है और जानकारी हासिल की है कि ये कहा जाता है कि मुसलमानों को अपनी इबादत के लिए, खासतौर पर नमाज पढ़ने के लिए किसी स्ट्रक्चर की आवश्यकता नहीं होती है, वो एक दीवार के सहारे भी नमाज पढ़ सकते हैं, बस शायद दिशा का ध्यान रखना पड़ता है। आ, मुझे सही कर लीजिएगा अगर मैं गलत होंगी तो। अली साहब।
देखिए, जहाँ नमाज़ अदा की जाती है, पहली शर्त यह है कि वह जगह साफ़ होना चाहिए, स्वच्छ होना चाहिए, पाक होना चाहिए। साथ ही जहाँ हम नमाज़ पढ़ते हैं वहाँ से बैतुल्लाह का रुख होना चाहिए। तो ये दो चीज़ें जो हैं, नमाज़ कहीं भी हो सकती है, वो जंगल में भी हो सकती है, ज़मीन पर भी हो सकती है, किसी एक जगह इबादत गाह बनाकर वहाँ पर भी नमाज़ें अदा की जाती हैं। तो नमाज़ पढ़ने के लिए किसी जगह स्थान आ, का होना अनिवार्य नहीं है, ये है कि वो जगह साफ़ हो और वहाँ पर आप इबादत कर सकें। और मेरा मानना ये है कि इबादत ऐसी जगह पर होना चाहिए जो निर्विवाद हो।
जी।
ऐसी विवादित जगहों पर इबादत करना वो इबादत में खलल पैदा करना है, तो ऐसी जगहों पर इबादत करना मेरे मान से ठीक नहीं है।
हम्म।
अगर कहीं ऐसा होता है कि जो जगहें ऐसी थी कि जहाँ पर कुछ आक्रांताओं ने आकर उस निर्माण को तोड़ा और निर्माण को तोड़कर वहाँ पर इबादत गाहें बनाई हैं, तो वो समय उस काल की गलतियाँ थीं। तो आज के काल में इसको नहीं दोहराना चाहिए। और माननीय न्यायालय ने जो आज यहाँ पर निर्णय लिया है, उस निर्णय में जो भी दूध का दूध है, पानी का पानी है, वो सबके सामने आएगा। और मेरा आपके इस मंच के माध्यम से समस्त मुस्लिम समुदाय से अनुरोध है कि माननीय न्यायालय का हमको आदेश का पालन करना चाहिए और राष्ट्रहित और देश हित के अंदर इस बात को हम सभी को सर्वमान्य तौर पर इसको मानना चाहिए। साथ ही जो राष्ट्रवादी मुस्लिम हैं उनके साथ भी बैठकर कोर्ट को एक चर्चा करनी चाहिए कि आने वाले समय के अंदर किस तरह से वो इस जांच में सहयोग दे सकते हैं और सहयोग ले सकते हैं।
ठीक है, खैर वो तो कोर्ट का मसला, लेकिन रोहित यादव जी सवाल तो यहाँ पर यह भी उठता है, इम्तियाज अली साहब ने कहा कि जिस तरह से जो भी पहले काल में गलतियां हुई तो उनको अब सुधारने का भी वक्त आ गया है, यही बात महामंडलेश्वर जी भी कह रहे हैं। लेकिन सवाल कांग्रेस पर भी उठते रहे हैं, जो कांग्रेस का स्टैंड अब तक रहा, जो चाहे राम सेतु को लेकर राम के भगवान राम को काल्पनिक बताया गया हो, या फिर जब दक्षिण में कोई नेता हिंदुत्व को लेकर, सनातन धर्म को लेकर कोई बयान देता है तो कांग्रेस के स्टैंड को लेकर सवाल उठते रहे हैं। क्या कहीं ना कहीं कांग्रेस अपनी बात को ना तो सही तरीके से पहुंचा पाई है, या फिर आप कंफ्यूज रहे, पार्टी कंफ्यूज रही कि हमें जाना किस तरफ है, किसको खुश करना है, किसको नहीं करना है?
देखिए, पार्टी कभी कंफ्यूज नहीं रही है। ये जो गलतियां हुई हैं ये कांग्रेस के राज में नहीं हुई हैं। ये आपको ही पता है, जो आक्रांताएं आए हैं वो हमारे देश के आज़ाद होने के पहले की कहानियां थी। दूसरी बात, कभी भी कांग्रेस ने सामाजिक समरसता के ताने बाने को बिगाड़ने का काम नहीं किया, ना ऐसा कोई काम किया कि जिससे उसमें थोड़ी भी खलल पड़े। तो ये बात पहले हमें स्पष्ट रखनी चाहिए कि हमारा जो राष्ट्रवाद है वो सामाजिक समरसता के आधार पर ही चल सकता है। हम किसी एक को संतुष्ट करके दूसरे को असंतुष्ट करें, किसी की भावनाओं को आहत करें, ये कांग्रेस ने कभी नहीं किया है। वो एक सामाजिक समरसता को हमेशा मानने वाली पार्टी रही है। हमने कभी 80-20 में किसी देश को बांटने की कोशिश नहीं की, क्योंकि हमारे सीने पे ऑलरेडी एक जख्म है जो हमारे बंटवारे का जख्म है, जो इसी आधार पे हुआ था। ये बात ध्यान रखने की है कि हमें कभी भी किसी की भी धार्मिक भावनाओं के आधार पर उसका देश पे कितना अधिकार है या नहीं है, उसके संसाधनों पे कितना अधिकार है, इस पे कभी नहीं बांटना चाहिए। ये एक गलत मुद्दा है जो कि मुझे लगा मिस इंटरप्रिटेट किया गया, कांग्रेस के लिए गलत प्रचार किया गया। कांग्रेस की भावना कभी ये नहीं रही। उन्होंने हमेशा ये कहा है कि जो सबसे कमजोर वर्ग है, हम गांधी के सिद्धांत पे चलने वाले लोग हैं जो हमेशा से कमजोर के साथ खड़े रहे, चाहे पाकिस्तान के कमजोर हो या दुनिया के किसी भी कोने के कमजोर हो। गांधी ने हमेशा कहा जो आपको कमजोर देखे आपको उसकी मदद करनी चाहिए, ये हमारा सिद्धांत है। मगर ये भी साथ में बात सच है कि हमारी किसी की भी धार्मिक भावनाओं को आहत करने का उद्देश्य कभी नहीं रहा, चाहे वो मुस्लिम पक्ष हो या हिंदू पक्ष हो। अगर यहाँ भी आज मामला न्यायालय में है तो ये न्यायालय के विवेक पे सब कुछ निर्भर करता है। वो जो भी निर्णय लेंगे वो सर्वमान्य होगा और हम उसका समर्थन करेंगे। राम जन्मभूमि के मुद्दे पर भी हमने वही किया था। हमने कभी देश को मिस इंटरप्रिटेट आप लोगों ने, मतलब आपके माध्यम से या मीडिया जिस भी माध्यम से हुआ हो, कांग्रेस ने कभी नहीं किया इस ढंग से कोई काम।
नहीं, लेकिन तुष्टिकरण की राजनीति का आरोप या मैं कह लूँ कि तुष्टिकरण की राजनीति का स्टाइल जो कहा गया कि कांग्रेस ने अपनाया और इस देश के संसाधनों पर पहला हक अल्पसंख्यकों का है, ये तो कांग्रेस के ही शासनकाल में देश के प्रधानमंत्री का ही बयान, तत्कालीन प्रधानमंत्री का ही बयान था, अगर मैं गलत नहीं हूं तो। खैर बढ़ते हैं आगे राजपाल जी।
बिल्कुल बिल्कुल सही।
देखिए, आ नहीं, सुनिए सुनिए सुनिए, पहले अब आपने जब ये बात उठाई है, प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी का जो बयान था उसको कभी आप पूरा सुनेंगे तो आपको पता चलेगा कि सबसे आखिरी में उन्होंने अल्पसंख्यकों का नाम लिया।
जी जी
उन्होंने ये कहा था कि आखिरी पंक्ति में खड़ा जो व्यक्ति है, सबसे गरीब है, जो निर्धन है, जो कमजोर है, उसके उसके संसाधनों पर पहला अधिकार होना चाहिए। ये किसी भी चीज को, किसी के, किसी के भी वक्तव्य को मिसकोड करना, उसका एक पोर्शन दिखा के मिसगाइड करना, ये काम भाजपा के लोगों ने बहुत किया, जिसमें सोशल मीडिया का बहुत उपयोग किया गया। चाहे वो ऐसे बहुत से वीडियो आपके सामने भी साक्ष्य आते रहे हैं कि किस ढंग
सर, तो वही यही मैंने इसीलिए जी आपने ये एक्सप्लेन कर दिया, लेकिन अगर आप याद करें तो मेरा पहला सवाल ही आपसे ये था कि क्या कांग्रेस अपनी बात को सही तरीके से नहीं पहुंचा पाई या कंफ्यूज रही? तो आपने कहा कंफ्यूज नहीं थी पार्टी, लेकिन सही तरीके से नहीं पहुंचा पाई, तो ये मानते हैं आपकी पार्टी की नाकामी रही, कांग्रेस पार्टी की नाकामी रही। खैर मैं आगे बढ़ते हुए राजपाल जी,
पार्टी की नाकामी नहीं रही। हमने कभी, सुनिए, कभी दुष्प्रचार दुष्प्रचार में विश्वास नहीं किया हमने, जो हमारे विपक्षी दलों ने दुष्प्रचार किया है।
लेकिन अपनी बात को ही सही तरीके से नहीं पहुंचा पाए ना। ठीक है राजपाल जी, क्या कहेंगे आप?
देखिए, निश्चित तौर पर तुष्टिकरण शब्द किसने, कौन लेके आया? कांग्रेस लेके आई। इस देश के अंदर तुष्टिकरण के नाम पर कांग्रेस ने जिस प्रकार से लंबे समय तक अल्पसंख्यक वर्ग के लोगों को अपना वोट बैंक मानकर उनका दुरुपयोग करने का काम किया, ये देश की जनता ने देखा। 2014 के बाद में देश के अंदर प्रधानमंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी आते हैं, वो सबके साथ सबके विकास और सबके विश्वास की जब बात करते हैं, सबके लिए योजनाएँ लेके आते हैं, समान रूप से हितग्राही मूलक योजनाओं के माध्यम से हर भारतीय का जीवन स्तर ऊँचा उठाने की बात करते हैं, तब एक नया सिद्धांत प्रतिपादित होता है इस देश के अंदर, और उस सिद्धांत का नाम है संतुष्टिकरण। समाज के हर वर्ग के लोगों को संतुष्ट करना, संतुष्ट करके उनका जीवन स्तर ऊँचा उठाना, ये जब हमने किया तो इस देश के अल्पसंख्यक वर्ग जो तुष्टिकरण के नाम पर ठगे जा रहे थे, उनके दिमाग में ये बात आई कि यह कांग्रेस और कांग्रेस के नेता उनका लंबे समय तक वोट बैंक के रूप में शोषण करते आए। आज वो वोट बैंक छिटकने का काम हुआ कांग्रेस से। क्यों? क्योंकि हमने तुष्टिकरण के खिलाफ संतुष्टिकरण की रणनीति बनाकर देश के सामने एक विकास का मॉडल नए भारत के रूप में प्रस्तुत करने का काम किया। हमने पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के एक अंत्योदय के सपने के तहत अंतिम पंक्ति में बैठे हुए।
ठीक है, एक आखिरी मिनट में मैं चाहूँगी कमेंट महामंडलेश्वर जी से। राजपाल जी माफी के साथ आपको यहाँ पर रोक रही हूँ, आप रोहित जी भी कुछ कहना चाहते हैं लेकिन वक्त नहीं है मेरे पास। महामंडलेश्वर जी जुड़े हैं क्योंकि महामंडलेश्वर जी मेरा जवाब सवाल आपसे बस इतना ही है कि आ, कैसे युग में आ गए हम कि भगवान को अदालत में जाकर कहना पड़ा कि मैं हूं, मेरा जन्म यहाँ हुआ था, ये जगह मेरी थी, ये क्या कहेंगे इस पर आप?
देखिए, यही तो हमारे यहाँ की विडंबना है। हमारा इतिहास इतने मुखों से कहा गया, इतने तरह से लिखा गया कि वास्तविकता जो है कहीं ना कहीं भ्रम के माध्यम में उलझ गई। तो हम इन भ्रम को उत्पन्न करके अब ये युग तो है, देखिए अब वैज्ञानिक साक्ष्य की आवश्यकता है, हमारे पास संसाधन है, पहले संसाधन नहीं थे। यदि हम देखें तो हम किसी राजनीतिक दल को दोष न दे, दोनों के अंदर कहीं ना कहीं वही बात हुई। आपके अभी इसके पूर्व की जो बात थी उसके अंदर लिखा गया था कि कहा गया था कि वर्ण हो या जाति हो या धर्म हो या संप्रदाय हो, तो हमारा तो शुरू से कहना है हम संतों का कि सनातन धर्म ने इतने सारे संप्रदायों को जन्म दिया कि हर एक माध्यम से अद्वैत हो या द्वैत हो, यानी एक ईश्वरवाद वाला इस्लाम हो, एक ईश्वरवाद वाला कोई अन्य धर्म हो, हिंदू धर्म हो, उनके पास में अपनी अपनी इबादत का, अपनी अपनी पूजा पद्धति का माध्यम है।
जी
पर ये युग के अंदर हमारे।
बिल्कुल। आ, माफी के साथ सभी मेहमानों से इतना ही वक्त था मेरे पास। बहुत शुक्रिया आप सभी का चर्चा में शामिल होने के लिए। रोहित जी, खासतौर पर माफी आपसे मांग रही हूँ क्योंकि आपका फाइनल कमेंट में नहीं ले पाई हूँ। बहुत शुक्रिया आप सभी का। और अदालत ने आज याचिका स्वीकार कर ली है हिंदू पक्ष की और 18 तारीख तय की गई है जब सर्वे किस तरीके से होगा इस बात को लेकर फैसला सामने आएगा। कहा इतना ही जा रहा है कि जो सच है वो तो जांच के बाद ही सामने आएगा। दूध का दूध होगा, पानी का पानी, यानी कि सत्य हर हाल में सामने आएगा। फिलहाल इस Mahadebate में मेरे साथ इतना ही। खबरें लगातार जारी हैं, जुड़े रहिए।
Allahabad High Court ने हमारी एप्लीकेशन अलाउ कर दी है।
न्यायालय ने जब बात कही है तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
संपूर्ण और भव्य मंदिर के स्वप्न को मथुरा में पूरा करेंगे।